Hello everyone, this is Arya Singh and today we will discuss about a major topic of class 8th Geography NCERT. तो आज जो हम करने जा रहे हैं वो सिंपली है चैप्टर थ्री आपका जो minerals और पावर रिसोर्सेज के बारे में है। तो आज जो करने जा रहे हैं वो है आपका कन्वेंशनल पावर एनर्जी के बारे में। तो जो पावर रिसोर्सेज है हमने उसे पिछले वीडियो में अच्छे से कवर कर लिया है और आज जो करने जा रहे हैं वो है हमारा एग्जाम्पल्स ऑफ कन्वेंशनल एनर्जी, जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, जो आपको पूछा भी जा सकता है एग्ज़ाम में। और एक तरह से कहें तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक भी है। तो आज जो करने जा रहे हैं स्टार्टिंग से मैं आपको बताऊं तो कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी हम उसे कहते हैं the energy which are have been in a common use of ancient time से ही उसे हम यूज़ करते आ रहे हैं, उसे हम कहते हैं कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी। अब फायरवुड की बात करें तो फायरवुड को आप कितने दिन से मतलब यूज़ करते आ रहे हो, कब से यूज़ कर रहे हो, आप खुद सोचो। आप कभी भी आज भी विलेज जाओगे तो आज भी यूज होता है फायरवुड का। और एंशियंट टाइम में भी जब आग जलाते थे लोग तो फायरवुड का ही इस्तेमाल करते थे ना पहले। एंशियंट लोग जब पहले बार आग जलाए थे तो पहले सिंपली तो उन्होंने लकड़ी पे, लकड़ी या पत्ते पे ही किया होगा, तो लकड़ी तो सिंपल है। तो फायरवुड पहले बहुत ही एंशियंट टाइम से as a fuel as a work करता आ रहा है। और दूसरा आता है हमारा कोल। तो कोल का भी बहुत ही यूज़ है, लेकिन ये भी बहुत एंशियंट, मतलब फायरवुड तो बहुत पहले से यूज हो रहा है, लेकिन उसके बाद से कोल हमारा यूज़ होता आ रहा है। तो आज इसके बारे में हम डिटेल सीखने वाले हैं। इससे पहले मैं आपको बता, बता दूं कि minerals, डिपॉजिट ऑफ minerals सारी चीज़ें पिछले वीडियो में कर चुके हैं। अभी दो तीन दिन आपका इसी पार्टिकुलर वे में, जैसा कि अभी आप वीडियो देख रहे हो, ऐसे में ही वीडियो आएगा, क्योंकि थोड़ा प्रॉब्लम हो चुका है, थोड़ा प्रॉब्लम के कारण। तो पावर रिसोर्सेज क्या है समझा दिया है मैंने, टाइप्स मैंने समझा दिया है। और आज जो सीखने वाले हैं वो कन्वेंशनल पावर रिसोर्सेज के एग्जाम्पल्स हैं जो आपको एग्ज़ाम में पूछे जाएंगे। तो चलिए देखते हैं। आशा करती हूँ आपको स्क्रीन, आई मीन स्क्रीन पे अच्छे से दिख रहा होगा सारी चीज़ें जो मैंने यहाँ पे बोर्ड पे राइट डाउन करके रखी है। मैं फिर भी थोड़ा जूम कर देती हूँ क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो आपको अभी मतलब कॉपी में मैं बोलूँ तो राइट डाउन कर ही लेना चाहिए। तो चलिए देखते हैं। तो आज जो सीख रहे हैं पहला क्या है, देखिए फायरवुड। फायरवुड क्या होता है, it is widely used for cooking and heating. Firewood का हम किस चीज़ में यूज़ करते हैं, उसे हम वाइडली यानी बहुत ही वाइड मतलब वाइड वाइड यूज है पहले तो हमारे किस चीज़ का, फायरवुड का। किस चीज़ के लिए, कुकिंग और हीटिंग के लिए। आपको तो दिख ही रहा होगा मैंने लिखा है यहाँ पे, it is widely used for cooking and heating. या in our country more than fifty percent of the energy used by villager comes from firewood. तो ये हमारे कंट्री में जो fifty percent of the energy है जो विलेजर्स यूज़ करते हैं फायरवुड, फायरवुड को यूज़ करते हैं एज अ फ्यूल, वो उससे खाना बनाते हैं या फिर कोई भी चीज़ पकाने वगैरह में काम आता है। तो वो क्या होता है सिंपली, वो होता है हमारा फायरवुड, वहाँ पे एज अ फ्यूल वर्क करता है। ठीक है, it is widely use for cooking and heating. In our country more than fifty percent of the energy used by villagers come from firewood. Okay, चलिए ये तो समझ गए। अब चलते हैं रिमेन्स। देखिए remains of plant and animal, देखिए इतना ही था आपके फायरवुड के बारे में जो मैंने आपको बता दिया, और आप इसको और ब्रॉड करके अपने वर्ड्स में लिख सकते हो। उसके बाद दिया गया है, मैंने यहाँ पे पॉइंट बना के लिखा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉसिल फ्यूल्स की डेफिनेशन आप इसे बोल सकते हो। चलिए आगे चलते हैं। Remains of plant and animal which are buried under the earth, earth for millions of years got converted by the heat and pressure into fossil fuels. जो, जो रिमेन्स होते हैं प्लांट या फिर एनिमल के, वो सिंपली क्या हो जाते हैं, बरीड हो जाते हैं अर्थ के अंदर, ठीक है। अर्थ के अंदर बरीड हो गए, वो simply mean millions of year बीता, मिलियंस ऑफ ईयर बीतते बीतते वो स्लोली कन्वर्ट हो जाते हैं। हीट कितना ज़्यादा हो जाता है, जब वो नीचे जाएँगे भाई तो हीट भी बढ़ेगा ही ना, तो हीट के कारण और प्रेशर के कारण वो जो, अ, होता है हमारा रिमेन्स, वो सिंपली कन्वर्टेड हो जाता है फॉसिल फ्यूल्स में। ओके, फॉसिल फ्यूल्स की बात करें तो आपका कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, ये सारे क्या है आपके मेन कन्वेंशनल, अ, सोर्स के एग्जाम्पल हैं, या फिर कन्वेंशनल एनर्जी आप बोल सकते हो। और coal, petroleum and natural gas are the main source of conventional energy. अब देखिए मैं आपको और कुछ बताना चाहूँगी, मैं आपको आज बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाली हूँ जो है कार्बोनाइजेशन, जो मैं लास्ट में आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने राइट डाउन करके रखा है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लास एट में आप हैं तो आपको ये जानना ही चाहिए, ऐसा आपकी क्लास एट एनसीईआरटी साइंस में दिया हुआ है, लेकिन मैं फिर भी यहाँ पे आज रिपीट कर दूंगी। The reserve of these minerals are limited. तो जो देखिए मैंने आपको पीछे एक जो चैप्टर फर्स्ट हम पढ़ रहे थे रिसोर्स, उसमें मैंने ये पढ़ा था कि एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज पढ़ा था ना, वो रिसोर्सेज जो एग्जॉस्टेबल नहीं बोल सकते हैं इसको, नॉन रिन्यूएबल भी बोल सकते हैं। तो non renewable resources are those which have a limited stock and if once a time it will exhausted then it will get thousands of year to get replenished. मैंने इसे बहुत सारे वीडियोज़ में भी पढ़ाया है। ओके, तो चलिए, तो मैं आपको बता दूं कि जो, जो ये the the reserves of these minerals are limited, जो रिजर्व्स हैं ये सारे minerals की वो क्या है, लिमिटेड है। The rate at which the growing world population is consuming them is far greater than the rate of their formation. तो वो रेट, जिस रेट से लोग आए, वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है इसे कंज्यूम कर रही है, क्यों कंज्यूम कर रही है, क्योंकि ये फ्यूल है, उन्हें भी यूज़ होती है, तो एट that rate से यूज़ हो रही है, उतना जो है ना वो बहुत ही बड़ा रेट है, लेकिन उस रेट से बन नहीं पा रहा है, ठीक है। जिस रेट से वर्ल्ड की पॉपुलेशन इसे यूज़ कर रही है ये बहुत ही बड़ा है, क्या कंज्यूमिंग रेट यानी यूज़ का जो रेट है वो बहुत ही बड़ा है बनने के रेट से, तो यूज भाई होता जाएगा तो ये एग्जॉस्ट हो जाएगा ना। तो मैं अगले वीडियो में और अच्छे से बताऊंगी, अभी जितना बता रही हूँ उतना सुन लो। एग्जॉस्टेड सून, तो हाँ यह हो गया। So they are likely to be exhausted soon.
या देखिए वहाँ पे मैंने लिख के रखा है the reserves of these minerals are limited and the rate at which the growing world population is consuming them is far greater than the rate of their formation, so they are likely to be exhausted soon. अब चलते हैं कोल पे। फायरवुड के बारे में मैंने क्या क्या बताया, कुकिंग हीटिंग में यूज होता है, फिफ्टी परसेंट जो एनर्जी है हमारे कंट्री में विलेजर्स उसी को यूज करते हैं। और फिर मैंने आपको फॉसिल फ्यूल्स के बारे में बताया कैसे बनते हैं, और कार्बोनाइजेशन के बारे में मैं अभी जस्ट बताऊंगी। ऐसे ही कोल आपका कंसेप्ट शुरू होगा। तो coal, coal is used as a domestic fuel in industries, as iron, as steel, sorry यहाँ पे एंड हो जाएगा। कोल जो होता है ना आपके डोमेस्टिक फ्यूल के रूप में तो यूज होता ही है, यहाँ तक कि हम इसे आयरन और स्टील की इंडस्ट्रीज़ वगैरह में भी यूज़ करते हैं। किस लिए? इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने के लिए। Electricity from coal is called thermal power. ये थर्मल पावर क्या होता है? Electricity from coal is called thermal power, thermal power. Okay, the leading producer of coal in the world sir, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और एग्जाम में पूछा जाएगा कि कौन कौन से ऐसे कंट्रीज हैं जो लीडिंग प्रोड्यूसर हैं किस चीज़ के, कोल के। They are China, USA, Germany, Russia, South Africa and France. कौन कौन से हैं? China, USA, Germany, Russia, South Africa and France. Six यहाँ पे आपके दिए गए हैं जो लीडिंग प्रोड्यूसर में है, ठीक है। अब देखिए the coal producer in India are Raniganj, Jharia, Dhanbad and Bokaro. These are known as, I mean these are the places situated in Jharkhand which produce coal. Okay, तो चलिए मैं आपको फिर से बता दूं, ये इंडस्ट्रीज में भी यूज़ होता है कोल को, और फिर ये डोमेस्टिक फ्यूल भी है, और फिर ये China, USA, Germany, Russia, South Africa और फ्रांस में लीडिंग प्रोड्यूसर है कोल का। और जो कोल की प्रोड्यूसिंग है हमारे इंडिया में रानीगंज, झरिया, धनबाद और बोकारो झारखंड में जो सिचुएटेड है वहाँ पे होती है। ओके, आप चलते हैं कार्बोनाइजेशन। ये मैं आपको बस दो मिनट में बता देती हूँ। चलिए, जो कार्बोनाइजेशन प्रोसेस है, देखिए सिंपली होता क्या है। पहले तो बोर्ड की तरफ ध्यान से देखिएगा, अभी मैं जस्ट बताने जा रही हूँ। तो ध्यान से आप देख रहे होंगे तो सबसे नीचे कार्बोनाइजेशन लिखा हुआ है। ओके, तो क्या होता है फॉसिल फ्यूल्स, मैंने जस्ट आपको बताया कि देखिए क्या होता है, रिमेन्स ऑफ जो प्लांट है, कभी कभार आया लैंडस्लाइड या फिर कुछ हुआ तो सारे प्लांट्स हमारे क्या हुए, नीचे चले गए। अब नीचे चले गए तो स्लोली सॉइल से कवर हो गए। सॉइल से कवर अप होने के कारण वो क्या हुए, दब गए, कॉम्प्रेस हुए, हाईली कॉम्प्रेस हुए, धीरे धीरे सॉइल डिपॉजिट हुआ, हाईली कॉम्प्रेस हुए, उनका टेम्परेचर रेज हुआ, ऑक्सीजन का एब्सेंस हुआ, ऑक्सीजन का एब्सेंस नहीं बोल सकता, हाँ हो भी सकता है। तो देखिए मेन चीज़ यहाँ पे दो तीन चीज़ें हैं कि एयर का एब्सेंस हुआ जब वो नीचे गए तो उसी के साथ साथ बहुत ही नीचे गए, हाईली प्रेशर आया, तो उसके कारण क्या हुआ, वो स्लोली कन्वर्टेड हो गया वो हमारा प्लांट, और वो क्या हो गया, कोल में कन्वर्ट हो गया। तो ये जो स्लोली कन्वर्ज कन्वर्जन हुआ, इसी को हम बोलते हैं कार्बोनाइजेशन। ओके, तो आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आज हम लोगों ने कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी के एग्जाम्पल्स जैसे फायरवुड फायरवुड और उसके साथ fossil fuels, reserve of fossil fuels, यहाँ तक कि मैंने आपको पिछला कंसेप्ट भी रिवीजन कराया है और कोल के बारे में भी किया है, कोल का कौन कौन से कंट्रीज़ जो है लीडिंग प्रोड्यूसर हैं उसके बारे में सिखाया है। यहाँ तक कि जो इंडिया है, ओके ध्यान से सुनिएगा मेरी बात कि इंडिया में कहाँ कहाँ होते हैं, तो पहले स्टेट झारखंड में ही आपको इतने जगह के दिए गए, धनबाद, झरिया, बोकारो, रानीगंज, ये आपको याद रखना है चार जगह के नाम। और फिर कार्बोनाइजेशन, कार्बोनाइजेशन प्रोसेस क्या होता है, कैसे होता है, मैंने सारी चीज़ें अभी जस्ट आपको बता दी है। तो चलिए आशा करती हूँ ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो बार बार वीडियो को रिपीट करके देखिए। From this side Arya Singh, thank you.